हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है नील और आपका स्वागत है मेरे गेमिंग चैनल में। नाउ जैसा कि वीडियो के टाइटल में आपने देखा, आज मैं बात करने वाला हूँ Valorant में आप किस तरह से अपने माउस की Sensi को बेहतर बना सकते हैं। तो जब भी क्या होता है कि जब आप गेम खेल रहे होते हैं और ज़्यादा लोगों के साथ ये होता है, मेरे साथ भी पहले ऐसा होता था कि मैं क्या करता था, मेरा Sensi सही नहीं था, लाइक जो मेरा प्रीसेट था, डिफ़ॉल्ट था, मैं उसी पे खेल रहा था, तो Aim नहीं लगता है, शॉट मिस हो जाते हैं, बहुत कुछ ऐसे प्रॉब्लम होते हैं। तो ऐसे केसेस में ज़्यादातर हम क्या करते हैं, जो Pro Valorant प्लेयर्स है, जो ई स्पोर्ट्स प्लेयर्स है, या फिर हमारे टीम में जो बंदा सबसे Pro है, उससे हम पूछते हैं भाई तुम्हारी Sensi कितनी है, और उसकी Sensi को हम कॉपी करना चालू कर देते हैं। और ज़्यादातर केस में काम आता है, लेकिन उसका उल्टा भी होता है कि आपका Aim जो है पहले से बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाता है। तो ऐसे केस में इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन क्या है, उसी पे बात करने वाला हूँ आज इस वीडियो में। चलिए शुरू करते हैं, लेट्स गो। नाउ दूसरे का Sensi कॉपी करके आपका Aim क्यों ख़राब हो रहा है, इसके बहुत सारे रीजन है। सारे रीजंस मैं आपको डिटेल में एक्सप्लेन करने वाला हूँ। वीडियो थोड़ा लंबा होगा, बट वीडियो को अलग अलग पार्ट पे मैंने आपको बांट के देने वाला हूँ और नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में TImestamps मिल जाएंगे, आप किसी भी जगह पे डायरेक्टली स्किप कर सकते हैं। तो सबसे पहला मैं बता दूं कि गलती आप कहाँ पे कर रहे हो। सबसे पहली तो आप माउस जो है गेमिंग पर आप सीरियस है या फिर प्रोफेशनल गेमर बनना चाहते हैं तो आपको एक डिसेंट गेमिंग माउस चाहिए होता है। लाइक मार्केट में बहुत सारे माउस मिल जाएंगे। पहला माउस जो होता है इस तरह के चाइनीज़ माउस, मैं थोड़ा लाइट ऑन कर लूँ। नो, इस तरह के चाइनीज़ माउस जो है बेसिकली इस तरह के माउस में आपको दिक्कत है कि इसमें कोई DPI का बटन नहीं है, साइड में कोई बटन नहीं, कुछ नहीं है। बेसिक सा माउस है, बेसिक सा माउस है। और इस तरह के माउस में गेमिंग करना इज़ नॉट, मैं बोलूँगा अच्छा नहीं है। क्यों? सबसे पहली बात तो इसकी सेंसर की जो क्वालिटी होती है ये बहुत ही घटिया होती है, और क्योंकि इसमें DPI जो है, कौन सा DPI है यहाँ पे कहीं पे भी लिखा नहीं होता और कितना DPI दे रहा है आपको पता नहीं होता, तो आपको पता ही नहीं चलता कि एक्चुअल में माउस कितना एक्यूरेट है और कितना DPI इसका कितना है। तो इसीलिए इस तरह के माउस को आपको अवॉइड करना चाहिए। दूसरा जो है एंट्री लेवल जितने भी वायरलेस माउस आते हैं तो वो अच्छे नहीं होते, दैट्स क्लियर थिंग, क्योंकि उनमें जो है उनमें अच्छे क्वालिटी तरह का सेंसर यूज़ नहीं होता, अच्छी क्वालिटी अच्छी स्टैंडर्ड का सेंसर यूज़ नहीं होता। और दूसरी बात है उनका जो कम्युनिकेशन है उतना फास्ट नहीं होता। एक गेमिंग रेटेड जो वायरलेस माउस है, जो लॉजिटेक की तरह तरफ से आते हैं, रेजर की तरफ से आते हैं, इस तरह के वायरलेस माउस में आपको गेमिंग रेटेड वाईफाई मिलता है। लेकिन इस तरह के मतलब स्टार्टिंग जो माउस होते हैं वायरलेस माउस, उनमें आपको गेमिंग रेटेड वाईफाई कनेक्शन या जो भी आप मान लीजिए चलिए वायरलेस नहीं मिलता। दूसरी बात है जब आप वायरलेस इस तरह के लो ग्रेड वायरलेस सिस्टम का इस्तेमाल कर रहे हैं कम्युनिकेशन के लिए, तब दूसरे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस और दूसरे चीज़ों से आपका जो कनेक्शन है, वायरलेस कनेक्शन है, वो अफेक्टेड होता है। तो डेफिनेटली ये आपका लिए बहुत बड़ा इशू होगा। और क्योंकि ये वायरलेस अच्छा नहीं है तो बेसिकली आपको इनपुट लैग इसमें देखने को मिलेगा।
और जब इस माउस की बैटरी ख़त्म होने वाली आती है तब इसके सेंसर में प्रॉब्लम शुरू होता है और इनपुट लैग और बढ़ जाता है। तो इसीलिए वायरलेस माउस से आपको दूर रहना है। तो ये दो तरह के माउस से आप दूर रहिए। चॉइस आपके पास क्या आता है, चॉइस आपके पास आता है इस तरह के माउस जो जेनेरिक गेमिंग माउस है, इस तरह के माउस आपको मिल जाते हैं। एमकेट, जेबियन, जेब्रोनिक्स, फ्रंटेक, इस तरह के माउस आपको मिल जाते हैं जिसमें साइड में कुछ बटन नहीं है, लेकिन ऊपर में आपको एक DPI चेंज का बटन मिल जाता है। इससे आप, इसकी मदद से आप क्या कर सकते हैं, माउस में प्रीसेट कुछ DPI से तीन या चार DPI होंगे, 400, 800, 1200, 1600, 1800, ऐसा कुछ DPI में प्रीसेट होता है। इनमें से आप साइकिल कर सकते हैं इस बटन के जरिए। तो ये तरह के माउस मैं प्रेफर करता हूँ अगर आप एक मिनिमम रिक्वायरमेंट है। इससे बेटर ऑप्शन आपके पास आता ही ये है रेडियर का एक माउस है मेरे पास, गेमिंग माउस। इसमें भी एक DPI का बटन है और साथ ही साथ इसके साइड में दो बटन आपको दिख, दिख जाते हैं। तो ये दो बटन गेमिंग के लिए फायदेमंद है। और दूसरी बात है, ये जो DPI का बटन है ये प्रोग्रामेबल है, ठीक है। इसमें इस माउस में क्या है कि ये DPI जो है चार या तीन वैल्यू जो है वो फिक्स है। इस DPI में जो है चार वैल्यूज हो सकते हैं, तीन वैल्यूज जो भी है, आप प्रोग्राम कर सकते हैं सॉफ्टवेयर के जरिए। तो इस तरह का माउस जो है बेटर है गेमिंग के लिए। नाउ अब, अब मैं बात करता हूँ दूसरा जो Settings है वो चलते हैं, उसके लिए हम चलते हैं विंडोज़ पे। तो विंडोज़ में जाके आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको जाना है स्टार्ट मेनू में और टाइप करना है यहाँ पे सेन माउस MOUSE। यहाँ पे माउस टाइप करेंगे, आपका माउस का Settings आएगा, माउस का Settings खोलेंगे और यहाँ पे आपका जो कर्सर स्पीड है इसको डिफॉल्ट अगर यहाँ पे आप सेट कर रहे हैं तो टेन पे, मतलब सेंटर पे सेट करना है टेन पे। ये विंडोज़ का डिफॉल्ट Settings है। अगर आप जा रहे हैं एडिशनल Mouse Settings में, जहाँ पे जाके आपको पॉइंटर ऑप्शन में जाना है, यहाँ पे अगर सेट करेंगे तो यहाँ पे आपको सेट करना है छः पे। ये इसका विंडोज़ का डिफॉल्ट है। यहाँ पे छः कीजिए, यहाँ पे दस कीजिए, एक ही मामला है, यहाँ पे सेट कर लेना है। तो क्योंकि अगर आप डिफॉल्ट कर लेंगे तो जितना रेटेड आप माउस यूज़ कर रहे हैं, जो भी आपका है चार सौ आठ सौ जो भी है, स्क्रीन पे आपके उतने ही पॉइंट्स जो है, उतने ही पिक्सल जो है मूव करने वाला है, उससे ज़्यादा नहीं मूव करेगा। दैट्स द थिंग. इसलिए आपको पहले विंडोज़ के Settings को डिफॉल्ट कर लेना है। दूसरा पॉइंट जो है, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल रहा होगा एनहांस पॉइंटर precision यहाँ पे। तो ये जो ऑप्शन है, ये ऑप्शन को आपको ऑफ कर लेना है। यहाँ पे चेक मार्क था, चेक मार्क को मैंने हटा देना है। ये हटाना इसीलिए है क्योंकि अब बहुत से लोग पूछेंगे कि एनहांस पॉइंटर precision मतलब मेरा पॉइंटर ज़्यादा प्रिसाइज हो रहा है, तो ये ऑप्शन मेरे लिए अच्छा है। डेफिनेटली कुछ केसेस में ये अच्छा है, लाइक अगर आप आ, कोई मतलब ज़्यादा एक्यूरेट काम कर रहे हैं, लाइक फोटोशॉप में कुछ कर रहे हैं, कोरल में कुछ कर रहे हैं, ड्राइंग कर रहे हैं, थ्री डी डिजाइनिंग बना रहे हैं, जहाँ पे आपका माउस का मूवमेंट स्लो है बट आपको ज़्यादा एक्यूरेसी चाहिए, ऐसे केस में ये काम आता है। अगर आप लैपटॉप में टच पैड का इस्तेमाल कर रहे हैं तो ये आपके काम आ सकता है। लेकिन जब आप फास्ट पेस्ड गेम खेल रहे होते हैं तब ये जो ऑप्शन है, ये एनहांस पॉइंटर precision, बेसिकली ये जो करता है, ये क्या करता है, आपके माउस का इनपुट लैग बढ़ा देता है। आपके माउस के थ्रू जो रॉ डेटा जा रहा है, रॉ डेटा इनपुट जो आप कर रहे हैं माउस में, वो डायरेक्टली गेम तक कम्युनिकेट नहीं कर रहा है। वो क्या कर रहा है, पहले इसको विंडोज़ के इस एनहांसर में डाल रहा है, इसको थोड़ा एनहांस कर रहा है, प्रिसाइज कर रहा है, फिर इसको गेम में भेज रहा है। तो ये जो डाइवर्शन हो रहा है पाथ में, तो इससे आपको माउस का जो है इनपुट लैग होता है, डिले होता है इनपुट में, जो फास्ट पेस्ड गेम्स के लिए अच्छा नहीं है। ठीक है ना दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं DPI का Funda क्या है, sensitivity का Funda क्या है। बेसिकली क्या होता है कि जब आप माउस को मूव करा रहे हैं तो ये आपका एक ना, ऑलरेडी मैं DPI के बारे में वीडियोस बना चुका हूँ अपने दूसरे चैनल में, अगर आपने नहीं देखा है तो लिंक जो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मैं DPI, polling rate, PPI, mouse के हर Settings के बारे में उसमें वीडियोस बना चुका हूँ। पर आज मैं गेमिंग माउस और गेमिंग माउस की sensitivity के बारे में बात कर रहा हूँ, तो इसलिए मैं अपने दूसरे चैनल में वीडियो बना रहा हूँ। तो बेसिकली DPI जो है माउस को जब आप यहाँ पे मूव करा रहे हैं, अगर वो 400 DPI है तो मतलब स्क्रीन पे जो है आपका माउस जो है 400 पिक्सल्स ही मूव करेगा। तो अब क्या दिक्कत है इसमें कि अगर आप मान लीजिए आपने आठ हंड्रेड, एट हंड्रेड DPI में सेट करके रखा है माउस, तो यहाँ पे स्क्रीन पे वो 800 DPI ही मूव करेगा। प्रॉब्लम ये हो जाता है, मान लीजिए आप 4K display में हैं तो उसमें 800 पिक्सल्स जितने होंगे, और अगर आप 720 डिस्प्ले में हैं तो उतने पिक्सल्स जो है बहुत लंबा होने वाला है, लगभग उसका आधा चला जाता है 800 पिक्सल्स अगर होता है तो। तो इसीलिए अगर जब आप किसी के Pro प्लेयर के Settings को कॉपी करते हैं तो डिपेंड करते हैं वो किस रेजोल्यूशन पे खेल रहा है। अगर वो 4K resolution या फुल HD या फिर मान लीजिए 2K resolution पे खेल रहा है तो डेफिनेटली वो हायर DPI का यूज़ करेगा। और वही हायर DPI अगर आप 15 इंच के लैपटॉप के स्क्रीन पे आप खेल रहे हैं, उस उसी DPI को आप अप्लाई कर लेंगे अपने माउस में, तो बेसिकली वो आपके माउस का मूवमेंट बढ़ा देगा compare to that screen. So ये स्क्रीन रेजोल्यूशन बहुत बड़ा फैक्टर भी है आपके DPI के Settings के लिए। दूसरा फैक्टर ये आता है कि माउस जो है आप मूव कराने के लिए, मैं अगर माउस को थोड़ा नीचे कर लूँ कैमरे को, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये जो मेरा माउस पैड है ये थोड़ा बड़ा है, मीडियम नहीं है, थोड़ा बड़ा है, थोड़ा लार्ज है माउस पैड, और मुझे माउस मूव करने के लिए बहुत ज़्यादा स्पेस मिल रहा है यहाँ पे। तो अगर आपके पास इतना स्पेस नहीं है तो डेफिनेटली हाई DPI, अगर लो DPI रखेंगे, लो Sensi रखेंगे आप, तो जब आप फ्लिक करेंगे तो माउस आपका माउस पैड के बाहर चला जाएगा, डेफिनेटली जो आपके किसी काम का नहीं रहेगा। तो बेसिकली आपको कंफर्ट जोन बनाना है कि कौन कितने जोन में आप माउस मूव कराने के लिए कंफर्टेबल है, तो उसी हिसाब से आपको DPI सेट करना है। ठीक है ना। अगर आप ध्यान से देखेंगे, अगर मैं अपने माउस को जो है 1600 DPI पे सेट करता हूँ तो मेरा जो माउस है ये एक इंच भी मूव नहीं करेगा, और मेरा जो ये आपका स्क्रीन है वो स्क्रीन में यहाँ से लेकर यहाँ तक पूरा माउस जो है मूव कर जाएगा। कि मेरा माउस एक इंच भी मूव नहीं करेगा, लेकिन स्क्रीन पे मेरा कर्सर जो है एक कोने से दूसरे कोने तक पहुंच जाएगा, क्योंकि मेरे माउस की DPI 1600 है। इसी DPI को मैं अगर 400 कर लेता हूँ तो मेरा माउस जो है माउस पैड के इधर से उधर जाएगा, तब जाके मेरा माउस का पॉइंटर स्क्रीन पे इस साइड से उस साइड जाएगा।
तो इससे क्या हो रहा है, जब आप माउस को 400 DPI या उससे कम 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 DPI में रखते हैं तो माउस जो है ज़्यादा डिस्टेंस फिजिकली ट्रैवल कर रहा है माउस पैड के ऊपर। तो इससे क्या होता है, इस लंबे पाथ में आपको ज़्यादा ट्रैकिंग पॉइंट्स मिल रहा है, जिससे माउस जो अपने आप ज़्यादा एक्यूरेट हो जाता है। ये पहली बात है, ठीक है। दूसरी बात है, जब आप 1600 DPI पे इसी माउस को कंट्रोल करेंगे तो इसको जो एक इंच भी नहीं मिलेगा, इतने से जगह पे वो माउस पूरे स्क्रीन के इस साइड से उस साइड होगा, तो इसको ज़्यादा से बहुत कम ट्रैकिंग पॉइंट्स मिलते हैं, जिससे माउस जो है ज़्यादा इनएक्यूरेट हो जाता है। तो लो DPI इसका मतलब है माउस आपका ज़्यादा एक्यूरेट होने वाला है। अब इसी बात पे कंट्रोवर्सी दूसरी जगह पे आ जाती है कि ये माउस जो है आठ सौ रुपये का माउस है रेड गियर का, ये दूसरा माउस है जो पाँच हज़ार रुपये का माउस है जो कि हाइपर एक्स की तरफ से आता है, hyper x pulse fire surge. तो डेफिनेटली ये रेड गियर वाले माउस में जो सेंसर है ये इसके कंपटीशन में कुछ भी नहीं है, क्योंकि इसमें बहुत हाई क्वालिटी का सेंसर यूज़ किया गया है। तो जो एक्यूरेसी ये माउस 400 DPI पे मुझे दे सकता है, वही सेम एक्यूरेसी ये माउस मुझे 1600 DPI में बहुत कम मूवमेंट करके दे सकता है। दैट्स अनदर फैक्ट जिसके वजह से वेरी करता है कौन सा माउस जिसके आप Settings कॉपी, मैंने बोला ना जिसका Settings आप कॉपी कर रहे हैं, Sensi आप कॉपी कर रहे हैं, वो कौन से हाई स्टैंडर्ड का माउस यूज़ कर रहा है या लो स्टैंडर्ड का माउस क्या यूज़ कर रहा है, ये भी फैक्टर होता है उसके sensitivity के ऊपर। तो ये तो रहा DPI का मामला, मैंने आपको बता दिया इन सब चीज़ों के ऊपर DPI वेरी करता है। स्क्रीन रेजोल्यूशन, माउस का स्पेस, माउस पैड की क्वालिटी, माउस के सेंसर की क्वालिटी, ये सारे बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं जो पर्सन टू पर्सन वेरी करते हैं। तो किसी के भी Sensi अगर आप कॉपी कर लेंगे तो ज़रूरी नहीं है कि आपका Aim पहले से बेहतर हो जाए, आपकी sensitivity बेहतर हो जाए, आप ज़्यादा headshots ले सके। तो ये इसके कोई गारंटी नहीं है। ज़्यादातर लोगों के साथ होता है कि हाँ कॉन्फिडेंस होता है कि उससे का कॉपी कर लिया तो ऑब्वियसली मैं बेहतर कर सकता हूँ, ये बहुत सारे लोगों के साथ होता है। लेकिन ज़्यादा लोगों का इसका उल्टा भी होता है कि उनका Aim पहले से ख़राब होता है और वो पहले से ज़्यादा हगने लगते हैं गेम में। मेरे साथ भी हो चुका है, इसलिए मुझे पता है। तो ये जो DPI है इसका Sweet spot मुझे कैसे पता करना है उसी पर बात करते हैं। नाउ गेमिंग के अलावा भी आप कंप्यूटर का इस्तेमाल करते हैं, फोटोशॉप, नेट सर्फिंग, YouTube, बहुत सारी चीज़ों के लिए आप कंप्यूटर का इस्तेमाल करते हैं और तब भी आप जो है माउस का इस्तेमाल करते हैं। सबसे पहली बात तो है आपको वो Sweet spot ढूंढ के निकालना है, वो स्वीट DPI ढूंढ के निकालना है जिस DPI में जो है आप कंफर्टेबल है, सबसे ज़्यादा कंफर्टेबल है। मतलब अगर 400 DPI करेंगे तो बेसिकली आपका हाथ का मूवमेंट बहुत ज़्यादा होने वाला है। अगर आप मूवमेंट से कंफर्टेबल नहीं है तो 800 DPI ट्राई कीजिए। ऐसा कि रोज़मर्रा के काम के लिए आप कितने DPI में कंफर्टेबल है वो पहले आपको माउस में फिक्स कर लेना है कि भाई इस DPI में कंफर्टेबल हूँ मैं, तो मैं इसी DPI को कंट्रोल करूँगा, बाकी के Settings में गेम में चेंज करने वाला, माउस के साथ और छेड़खानी नहीं करने वाला हूँ। ये आपका पहला उपाय हो गया। दूसरा उपाय है कि आप आप किसी Pro प्लेयर को Follow करते हैं, किसी ई स्पोर्ट्स प्लेयर को Follow करते हैं, अपने किसी दोस्त को Follow करते हैं, उसके जैसा बनना चाहते हैं, तो उसके वो जो माउस की DPI यूज़ कर रहा है उस DPI पे आपके माउस के सेट कर लीजिए पहले। अगर 400 यूज़ कर रहा है तो 400, 500 यूज़ कर रहा है 500, 800 यूज़ कर रहा है तो 800। उस DPI पहले अपने माउस को सेट कर ले।
फिर रेगुलर जो डेली आप काम करते हैं सब कुछ उसी DPI में करिए ताकि आपका हाथ को जो है मसल मेमोरी मिल जाए उस DPI में स्क्रीन के इस साइड से उस साइड मूव करने का। और इसी कारण मैंने आपको बोला कि विंडोज़ का जो Settings है, कर्सर Settings, उसको डिफ़ॉल्ट कर दीजिए ताकि ये आपका ओरिजिनल आपको मतलब इनपुट यहाँ पे मिल सके। तो ये हो गया, ये दो उपाय मैंने बताया। पहला, आप खुद आप जो Settings में आप कंफर्टेबल है उसको सेट कीजिए, या फिर जो Settings आप अचीव करना चाहते हैं उसको सेट कर लीजिए माउस में, ठीक है। नाउ 800 से ऊपर जाने की सलाह मैं नहीं दूंगा क्योंकि उसमें माउस, जैसे कि मैंने कहा, एक्यूरेसी बहुत कम हो जाती है माउस की, क्योंकि माउस का मूवमेंट ज़्यादा नहीं होता, माउस को ट्रैकिंग पॉइंट ज़्यादा नहीं मिलते। तो 800 से नीचे कोई भी आप Settings चूज़ कर सकते हैं, 400, 600 कुछ भी आप लीजिए, 800 तो वो आप चूज़ कीजिए, उसको माउस में सेट कर लीजिए फर्स्ट। उसके बाद उसी Settings में आपको जो है बाकी रोज़मर्रा के सारे काम जो कर रहे हैं, browsing, Photoshop, Word, Excel, PowerPoint, जो कुछ भी कर रहे हैं उसी Settings में आपको करना है ताकि आपका हाथ जो है मसल मेमोरी आ जाए उसमें माउस के मूवमेंट के साथ। तो ये हो गया पहला काम, ये माउस का काम खत्म, माउस को और टच नहीं करना है आपको, Settings उसका फिक्स हो गया। बाकी का काम को जो करना है वो आता है Ingame sensitivity. अब Ingame sensitivity जो है पहले होता था पुराने दिनों के गेम में कि वो जीरो से लेके हंड्रेड तक होता था और उसका सेंटर जो है पचास पे सेट होता था, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस का अलग अलग sensitivity होता था। अभी भी बहुत सारे स्टोरी गेम्स में ऐसा ही है, लेकिन एफ पी एस गेम्स की जब हम बात करते हैं like Fortnite, play, PUBG, Valorant, Apex, तो ऐसे केसेस में जो है यह जीरो से लेकर दस में वेरी, वेरी करता है। जीरो मतलब आप डेसिमल पॉइंट्स में भी आप जा सकते हैं। जब आप डेसिमल पॉइंट्स में जाते हैं और अगर मान लीजिए मेरा 400 DPI है और मैं इसको कर देता हूँ जीरो के मतलब जीरो के मतलब वन के नीचे जीरो पॉइंट फाइव या जीरो पॉइंट फाइव, तो बेसिकली ये जितना है उससे कम हो जाएगा। अगर मैं इसको एक से ऊपर करता हूँ दो तीन, तो दुगना, तीन गुना, चार गुना ऐसा बढ़ता जाएगा sensitivity, sensitivity, sensitivity. तो ये Funda Funda है एफ पी एस गेम्स में sensitivity का। अब ये जो sensitivity आपको मिल रहा है और ये जो DPI है दोनों को मल्टीप्लाई करके हमको मिलता है ई DPI यानी इफेक्टिव DPI, और वही होता है एक्चुअल आपका माउस का आ, आ, क्या बोल सकता हूँ मैं, फाइनल sensitivity आप बोल सकते हैं, फाइनल DPI बोल सकते हैं। तो sensitivity जितना आप गेम में सेट करेंगे वो मल्टीप्लाई होके यहाँ पे आ जाएगा और वो बन जाएगा आपका ई DPI, आपके हाथ में आ जाएगा Ingame. तो अब ई DPI को आपको कैसे चूज़ करना है वो मैं आपको बता हूँ। सबसे पहले मैं पहले Valorant लॉन्च कर लूँ यहाँ पे। तो Valorant में आप जब हैं तो आपको बस क्या करना है, आपको जाना है, प्ले करना है, प्रैक्टिस रेंज में जाना है और एंटर रेंज कर दीजिए शूटिंग रेंज में। और शूटिंग रेंज में जाने के बाद आप क्या करना है, यहाँ पे प्रैक्टिस करना है बस। तो डिफ़ॉल्ट Valorant का जो sensitivity होता है वो वन से होता है, वन से स्टार्ट होता है। तो आप उसको कम या ज़्यादा कर सकते हैं आपके हिसाब से। ज़्यादा करने का फ़ायदा नहीं होगा, बेसिकली sensitivity डबल हो जाएगा। वन के ऊपर जाएंगे तो sensitivity आपका डबल होने वाला है। और तो वन के नीचे अगर आप जाना चाहते हैं, मैं प्ले करता हूँ यहाँ पे और मैं लेता हूँ वैंडल। अब मैं आऊँगा sensitivity में जो जनरल के अंडर आता है, और यहाँ पे Mouse Sensitivity आप देख सकते हैं मेरा जीरो पॉइंट सिक्स है। तो डिफ़ॉल्ट ये वन आता है और मैं क्लोज Settings करूँगा और फिर मैं यहाँ पे जो है गेम को स्टार्ट करूँगा। तो स्टार्ट करने के बाद मैं देखूंगा यहाँ पे मैं कैसे शूट कर सकता हूँ।
तो आप देखेंगे मैं ज़्यादा ओवरशूट कर रहा हूँ, मैं Aim कर रहा हूँ और बाहर जा रहा है मेरा, ठीक है। मैं अगर फ्लिक करता हूँ तो मेरा Aim बाहर जा रहा है ज़्यादा, तो मुझे बेसिकली sensitivity को थोड़ा लो करना पड़ेगा, तो इसीलिए मैं sensitivity को थोड़ा लो करता हूँ। यहाँ पे इसको मैं कर देता हूँ seven five, sorry point seven five, मतलब वन के नीचे अब मैं कर दूँ यहाँ पे क्लोज Settings. अब मैं ट्राई करूँगा स्टार्ट, अब मैं देखूंगा कि मैं ओवरशूट कर रहा हूँ या अंडरशूट कर रहा हूँ। अब मैं थोड़ा अंडरशूट कर रहा हूँ मुझे लग रहा है। तो बेसिकली ये ट्रायल एंड एरर मेथड है जिससे आप कंफर्टेबल हैं। इस तरह से प्रैक्टिस रेंज में जाइए और थोड़ा बड़ा कम करके आप देखिए कौन से sensitivity में आप सबसे ज़्यादा कंफर्टेबल है। एक घंटा प्रैक्टिस कीजिए। और इस बारे में भी एक दूसरा फैक्ट मैं आपको बता दूं कि sensitivity कभी स्टैटिक नहीं होता। ये जो sensitivity आप यहाँ पे स्क्रीन पे सेट कर रहे हैं 0.5, 0.6, 0.7, जो भी आप sensitivity यहाँ पे सेट कर रहे हैं, ये स्टैटिक नहीं हो सकता कभी भी, क्योंकि डे टू डे वेरी करता है। लाइक कभी कभी ऐसा होता है कि आपका मूड अच्छा नहीं है, आपको ज़्यादा हाथ मूव करने का मन नहीं कर रहा है। कभी कभी होता है आप बहुत ज़्यादा खुद को एनर्जेटिक फील करते हैं और आपका हाथ में बहुत ज़्यादा मूव करने का मन करता है। तो डेली आपको प्रैक्टिस रेंज में जाके गेम स्टार्ट होने से पहले आपको देखना है कि कौन से sensitivity में आप अच्छा खेल रहे हैं। DPI आपका माउस का चेंज नहीं करना है, वो आपको फिक्स रखना है, क्योंकि वो एक स्टैटिक वेरिएबल बन जाएगा फिर सारे काम के लिए। लेकिन sensitivity जो है आपको डेली प्रैक्टिस रेंज में या Aim लैब में जाके आपको देखना है कि कौन सी sensitivity में आप बेहतर परफॉर्म कर रहे हैं, और ये डेली चेंज कर सकते हैं आप, ये वेरिएबल है। तो ये डे टू डे वेरी करता है, ये आपको ध्यान रखना है। और यही है परफेक्ट रूल एक्यूरेट sensitivity पाने का। नाउ मेरा क्या है कि मैं दो गेम खेलता हूँ, एक है Valorant और एपेक्स। Valorant जब खेलता हूँ मुझे एफपीएस ज़्यादा मिलता है, तो मैं फोर्टीन फोर्टी पी रेजोल्यूशन में खेलता हूँ इसी मॉनिटर पे। जब मैं एपेक्स खेलता हूँ तो उसमें एफपीएस ड्रॉप होता है, तो इसलिए मैं उसे टेन एटी पी में खेलता हूँ। अब दोनों केस में <laughs> मैं sensitivity सेम नहीं रख सकता, क्योंकि क्या क्या अगर मैं फोर्टीन फोर्टी पे फोर हंड्रेड DPI पे खेलता हूँ तो बेसिकली माउस जो है मूवमेंट मेरे को हाथ बहुत मूव करना पड़ता है, क्योंकि रेजोल्यूशन बहुत बड़ा होता है, तो फोर हंड्रेड पिक्सल्स जाने में माउस को पूरा स्क्रीन से उसे मेरे को बहुत मूव करना पड़ता है, तो वो मुझे पसंद नहीं है। दूसरा है अगर मैं एट हंड्रेड करता हूँ तो टेन एट्टी पी में जब मैं खेलता हूँ एपेक्स, तो मुझे लगता है कि माउस ज़्यादा फास्ट मूव कर रहा है, तो बेसिकली ये मुझे थोड़ा प्रॉब्लम होता है। तो इसलिए मैंने अपना Sweet spot मैंने देखा है कि मैं 600 टू 650 जो ये DPI, ये मेरे माउस के लिए बहुत बढ़िया है, और ये दोनों रेजोल्यूशन में मैं इससे कंफर्टेबल हूँ, 600 करीब। तो ये दोनों रेजोल्यूशन में बहुत कंफर्टेबल फील करता हूँ। तो मैंने अपना माउस का sensitivity 600 मैंने फाइनल कर लिया कि 600 रखने वाला हूँ, ठीक है। उसके बाद बाकी sensitivity मैं गेम के जाके मैं जाके चेंज करूंगा, तो DPI मुझे 600 रखना है। अब दिक्कत इसमें है कि ये जो रेड गियर का माउस है इसमें 600 का कोई ऑप्शन नहीं है, 600 DPI का कोई ऑप्शन नहीं है, ठीक है। तो मैं आपका आपको मैं रेड गियर का Settings में दिखाता हूँ।
रेड गियर के Settings में अगर मैं जाता हूँ तो आप देखेंगे कि यहाँ पे 200 का इसका रेंज है। पहला रेंज जो मिनिमम रेंज है 200 DPI और मैक्सिमम रेंज है 4000 DPI का, ठीक है। तो अगर मैं इसको बढ़ाता हूँ तो आप देखेंगे 200, 400 हुआ, 400 के बाद डायरेक्ट 800, 600 DPI का यहाँ पे मुझे कोई ऑप्शन नहीं मिल रहा है, तो डेफिनेटली काम नहीं करेगा। तो इसका अल्टरनेटिव रूल, अल्टरनेटिव क्या है मैं आपको बता रहा हूँ। लेकिन यहीं पे आता है दूसरा माउस जो कि है ये हाइपर एक्स का माउस। तो अगर मैं हाइपर एक्स सॉफ्टवेयर में जाता हूँ तो आप देखेंगे, सॉरी मिनिमाइज हो गया, हाइपर एक्स हाइपर एक्स के सॉफ्टवेयर में अगर मैं जाता हूँ तो आप देखेंगे इसका जो sensitivity का आ, वो है, ये मिनिमम जो इसका जाता है वो 200 और मैक्सिमम जो इसका जाता है वो है 16000। इसका DPI रेंज बहुत बड़ा है। तो बेसिकली हाइपर एक्स के माउस में मैं क्या करता हूँ, इसको मैं कस्टम कर सकता हूँ किसी भी नंबर पे। आप देख सकते हैं 50 के इंटीजर में किसी भी नंबर में इसको कस्टम कर सकता हूँ। तो 400, 600, 800 ये तीनों में Settings में रखता हूँ। मैं टोटल 5 Settings रख सकता हूँ इसमें स्टोर करके मैंने तीन ही रखा है, ठीक है। तो 600 के बाद मैं 650 भी कर सकता हूँ इसमें, या फिर मैं चाहूँ तो 550 भी कर सकता हूँ। ये इस माउस की फैसिलिटी आप बोल सकते हैं, ये एडवांटेज है कि ये इस तरह के माइनर एडजस्टमेंट ये करने देता है, जो कि ये रेड गियर का माउस मुझे 600 DPI सेट नहीं करने दे रहा है। तो दोस्तों जैसे कि मैंने कहा कि रेड गियर का जो ये सॉफ्टवेयर है, रेड गियर के सॉफ्टवेयर में यहाँ पे 600 DPI मुझे नहीं मिल रहा है, जो कि हाइपर एक्स में मुझे मिल रहा है। बट इसका मतलब ये नहीं कि मैं आपसे कह रहा हूँ कि 5000 का महंगा हाइपर एक्स का माउस खरीद लीजिए ना। इसका एक अल्टरनेटिव मेथड मैं आपको रेड गियर में दिखा रहा हूँ कैसे आप कर सकते हैं, सेम अचीवमेंट आप कर सकते हैं, जो ई DPI आपको उधर मिल रहा है वो आप कैसे इसमें ला सकते हैं। उसके लिए एक बहुत सारा ईजी सा कैलकुलेटर है, मैं आपको दिखा देता हूँ। आपको यहाँ पे मैंने कैलकुलेटर कैसे करके रखा है मैं आपको बता रहा हूँ। DPI, यहाँ पे DPI है, उसके बाद sensitivity जो मैं गेम में डाल रहा हूँ, ये माउस का DPI है, ये sensitivity गेम में डाल रहा हूँ, और इफेक्टिव DPI इन दोनों को मल्टीप्लाई करके मुझे मिल रहा है, ठीक है। ये बेसिक सा फॉर्मूला है। अब अगर मुझे कोई पर्टिकुलर रिक्वायर्ड इफेक्टिव DPI जो मैं चाहता हूँ, ये अगर मैं अचीव करना चाहता हूँ 450, बट मेरे पास 600 DPI का ऑप्शन नहीं है, तो बेसिकली मुझे इसको इससे डिवाइड कर देना है। तो अगर मैं 800 DPI रेड गियर के माउस में 800 DPI सेट कर रहा हूँ और मुझे 450 का इफेक्टिव DPI चाहिए गेम में, तो गेम के अंदर मुझे ये sensitivity जो है Settings में सेट करना पड़ेगा। अगर मैं 400 DPI पे अपने माउस को यूज़ कर रहा हूँ जो कि मेरा फिक्स है, तो उसके लिए अगर मुझे इतना DPI चाहिए तो मुझे Ingame sensitivity 1.125 ऐसा सेट करना पड़ेगा। तो ये फॉर्मूला बेसिक सा है। बेसिकली रिक्वायर्ड DPI जो आप चाहते हैं उसको माउस का जो DPI उसे डिवाइड कर दीजिए, रिक्वायर्ड sensitivity कितना आपको रखना है गेम में वो आपको मिल जाएगा।
तो ये था बहुत सा बेसिक सा Funda आपका DPI निकालने का। नाउ अगर मैं आता हूँ कि आपके Pro Valorant जितने भी प्लेयर्स हैं, मैंने उन सब के यहाँ पे DPI और sensitivity आपने देखा, मैंने लिस्ट करके रखा हुआ है। यहाँ पे हिको है, टेंस है, श्राउड है, सभी लोग हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो इन सब की जो रिक्वायर्ड तो जो जो ये लोग खेलना पसंद करते हैं, तो आप देखेंगे कि ये लोग ज़्यादातर 800 या उससे नीचे का DPI रख रहे हैं और sensitivity लगभग आपका जो है एवरेज है वो zero point five three four ऐसा sensitivity ये लोग यूज़ कर रहे हैं। अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो जिपान जो है वो 400 DPI का माउस यूज़ कर रहा है, लेकिन zero point four five four eight वो sensitivity यूज़ कर रहा है और इसका ई DPI निकल रहा है 192, मतलब 200 के करीब। उसकी तरफ अगर हिको का देखेंगे उसके ऊपर ही, तो वो 1600 DPI का माउस यूज़ कर रहा है और वो 0.36 का रख रहा है, उसकी ई DPI आ रही है 580 के करीब, लाइक लगभग 3 गुना आपका बोल सकते हैं इसका DPI, इसका इन दोनों का डिफरेंस है। तो बेसिकली ये पर्सन टू पर्सन जैसे मैंने कहा वेरी करता है कि आप किस Settings में आप खुद कंफर्टेबल है, ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। किसी का कॉपी करने से पहले खुद आप सोचिए कि आप कौन से Settings में कंफर्टेबल है। दूसरे का कॉपी कर सक करके हो सकता है आप बेहतर, थोड़ा बेहतर हो सकता है, लेकिन उल्टा भी हो सकता है, आगे से आप पहले से आपका ख़राब भी हो सकता है Aim. तो इसीलिए बेस्ट होगा खुद आप खुद डिसाइड करें कौन सा sensitivity है। मैंने रूल्स आपको बता दिया, ट्रिक्स मैंने आपको बता दिया, सब कुछ बता दिया। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, और अगर वीडियो पसंद नहीं आया तो ज़रूर लाइक करें। नाउ बहुत जल्द मेरे चैनल में 100 सब्सक्राइबर्स होने वाले हैं I hope, और 100 सब्सक्राइबर होने पे मैं Giveaway करने वाला हूँ। तो अगर आप Giveaway में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो ज़रूर मेरे चैनल से जुड़े रहें। मैं डेली सब सब स्ट्रीम करता हूँ, तो अगर आपको स्ट्रीम में ज्वाइन करना है you can just come. Valorant Apex दोनों ही खेलता हूँ मैं, पबजी मोबाइल नहीं खेलता क्योंकि मुझे लगता है पबजी मोबाइल मोबाइल में बेहतर चलता है। That's it. तो मिलते हैं स्ट्रीम में। Good bye.